गाइस अपने पिछले वीडियो में हम लोगों ने देखा था कि क्या होती है Inheritance, क्यों करते हैं हम लोग Inheritance, और यहाँ पर अब हम इंटेलिजे आइडिया को जल्दी से खोलकर देखने वाले हैं कि constructors Inheritance के साथ किस तरह काम करते हैं। तो यहाँ पर जल्दी से नोट्स को मैं खोल लेता हूँ। Inheritance तो यार हमने देख ली थी, हमने कहा था कि यार एक हमारी बेस क्लास होती है, वो डिराइव क्लास को अपने सारे के सारे मेथड्स और अपने सारे के सारी जो प्रॉपर्टीज़ है वो दे देती है। अब उसमें से कितने एक्सेसिबल होते हैं और कितने नहीं होते हैं वो हम एक्सेस मॉडिफायर की मदद से प्राप्त करेंगे इस इंफॉर्मेशन को बाद में, लेकिन अभी आप लोग बस इतना समझ लो कि आपकी जो बेस क्लास है वो डिराइव क्लास को जब बनाती है, यानी कि जब आप डिराइव क्लास को बेस क्लास से एक्सटेंड करके बनाते हो तब बेस क्लास के सारे कंटेंट आपको डिराइव क्लास में मिल जाते हैं और आप इस्तेमाल कर सकते हो। ये चीज़ हम लोगों ने पिछले वीडियो में बहुत डिटेल में डिस्कस करी थी, ठीक है। यहाँ पर जल्दी से एक नई फाइल बनाऊंगा, उसका नाम रखूंगा C W H underscore forty six underscore और उसके बाद मैं रखूँगा constructors, constructors in Inheritance, ठीक है। और constructors in Inheritance इस चीज़ को बनाऊंगा मैं, और शिफ्ट एंटर, यहाँ पर मैं एक मेन बनाऊंगा और यहाँ पर मैं क्या करूँगा, एक बहुत ही सिंपल सी क्लास बनाऊंगा, क्लास बेस। इसके अंदर एक public int x is equal to, या सिर्फ एक्स बनाते हैं, ऑल्ट इंसर्ट करके इसका गेटर और सेटर बना लेता हूँ, ठीक है। तो मैं ऑल्ट इंसर्ट करके इसका गेटर और सेटर बना लेता हूँ, और हमने बेस नाम ऑलरेडी यूज़ कर लिया इसलिए मैं बेस वन यूज़ कर लेता हूँ, ठीक है, या माई बेस भी यूज़ कर सकता हूँ। मेरा बेस नहीं, नहीं ठीक है यार, बेस ही ठीक है, ठीक है, बेस वन ठीक है, मतलब बेस वन मैं यहाँ पर इसको यूज़ कर लेता हूँ नाम को। और यहाँ पर मैंने गेटर सेटर लगा दिया ऑटोमेटिकली। ये मैंने किस तरह किया ये आप लोगों को पता होगा अगर आप लोगों ने कर रखी है मेरी जावा की प्ले लिस्ट एक्सेस, और अगर नहीं कर रखी है तो कर लेना। और अगर आप यहाँ से शुरू से देखते हो इन वीडियोस को तो इन सारे रहस्यों से पर्दाफाश हो जाएगा और आपको पता चल जाएगा ये सारे काम मैं कैसे कर रहा हूँ, ऑल्ट इंसर्ट करके गेटर और सेटर किस तरह से लगा रहा हूँ, ठीक है। इसके बाद मैं लिखूंगा क्लास डिराइव्ड वन और मैं लिखूंगा एक्सटेंड करती है बेस वन को, ठीक है। और इसके अंदर मैं लिखूंगा पब्लिक इंट वाई और मैं यहाँ पर वाई के गेटर और सेटर लगा दूंगा। वैसे मैं पुराना कोड भी कॉपी कर सकता था बट ठीक है यार, चलेगा, गेटर एंड सेटर नए बना लेते हैं, और वैसे भी कौन सा टाइम लग रहा है ज़्यादा। तो यहाँ पर मैंने गेटर सेटर बना दिए। मैं ज़रा ये स्पेसेस हटा देता हूँ ताकि यहाँ पर आप लोगों को अच्छी तरह से दिखे। वैसे मैं स्पेसेस रखना पसंद करता हूँ अपने क्लास के मेथड्स और प्रॉपर्टीज़ के बाद, बट स्क्रीन में फिट करना है ना सब कुछ, तो इसलिए मैंने स्पेस हटा दी। अब यहाँ पर मैं क्या करूँगा कि एक नया ऑब्जेक्ट बनाऊँगा बेस वन का, ठीक है। और बेस वन का यहाँ पर मैं जैसे ही ऑब्जेक्ट बनाऊंगा मैं लिखूंगा base one B is equal to new base one, ठीक है। तो ये एक ऑब्जेक्ट बन जाएगा। अब मैंने आप लोगों को अपने कंस्ट्रक्टर वाले वीडियो में बताया था कि कंस्ट्रक्टर एक ऐसा फंक्शन होता है जिसका नाम एग्जैक्टली आप सेम रखते हो, ठीक है, आप सेम रखते हो। यहाँ पर आप बेस वन करके ऐसे लिखोगे और उसके बाद आप लोग इसके अंदर लिख दोगे कि मैं एक कंस्ट्रक्टर हूँ, ठीक है। और इंग्लिश में लिख देता हूँ आई एम अ कंस्ट्रक्टर, ठीक है। और अब मैं जैसे इस प्रोग्राम को चलाऊंगा तो बेस वन का जो कंस्ट्रक्टर है वो इन्वोक होना ही होना है, ठीक है। बेस वन का कंस्ट्रक्टर पक्के से इन्वोक होना है। राइट क्लिक करके रन करूँगा और यहाँ पर देखो आई एम अ कंस्ट्रक्टर मुझे मिल गया है। चलो ये तो आपको पता था कि ऐसा होने वाला है, ठीक है। तो अब मैं क्या करूँगा, डिराइव्ड वन का एक ऑब्जेक्ट बनाऊंगा डी और लिखूंगा न्यू डिराइव्ड वन, ठीक है। क्या मैं इसको रन करूँगा तो क्या कोई कंस्ट्रक्टर इसमें मैंने डिराइव्ड वन में बनाया है? नहीं, मैंने डिराइव्ड वन में कोई कंस्ट्रक्टर नहीं बनाया है। अब क्योंकि यहाँ पर कोई कंस्ट्रक्टर नहीं है, मैं इसको जैसे ही रन करूँगा तो देखते हैं क्या होता है। I am a constructor, यहाँ पर I am a constructor print हो गया। अगर मैं अच्छा इसको हटा दूँ तब क्या होगा? तब मैं जैसे इसको हटाऊंगा, आप लोग देखो यहाँ पर I am a constructor लिख कर आ रहा है। इसका मतलब कि अगर आपने डिराइव्ड क्लास का अपना कंस्ट्रक्टर नहीं बनाया तो वो ऑटोमेटिकली बेस क्लास के कंस्ट्रक्टर को कॉल कर देगा। अच्छा, अगर मैं यहाँ पर डिराइव्ड क्लास का एक कंस्ट्रक्टर बना दूं तब क्या होगा? अगर मैं डिराइव्ड क्लास का ऐसे करके एक कंस्ट्रक्टर बना दूं और यहाँ पर लिख दूं कि I am a derived class constructor, अगर मैं कुछ इस तरह से लिख दूं और इसको रन करूं तो क्या यही रन होगा या पिछला वाला भी रन होगा? पिछला वाला भी रन हुआ। ओके, तो अब समझ में आई कहानी। तो ऐसा होता है कि जो डिराइव्ड क्लास है, अगर आपने उसका एक नया ऑब्जेक्ट बनाया तो बेस क्लास का कंस्ट्रक्टर तो रन होता ही होता है और डिराइव्ड क्लास का कंस्ट्रक्टर भी रन होता है, लेकिन पहले कौन सा कंस्ट्रक्टर रन होता है? पहले कंस्ट्रक्टर रन होता है बेस क्लास का और फिर होता है डिराइव्ड क्लास का। तो यहाँ पर हम लोगों ने एक चीज़ सीखी कि आपने अगर डिराइव्ड क्लास में कंस्ट्रक्टर बना भी रखा है तो वो पहले बेस क्लास के कंस्ट्रक्टर को कॉल करके फिर नीचे आपके डिराइव्ड क्लास के कंस्ट्रक्टर को कॉल करेगा। समझ रहे हो आप लोग? तो यहाँ पर अगर मैंने ये डिराइव्ड क्लास बनाई हुई है, अच्छा अगर मैं ये पब्लिक इंट वाई वगैरह हटा भी दूँ, इनको मैंने यूज़ किया नहीं है वैसे, इनको हटा ही देता हूँ यार, क्या करना है, ठीक है, सिंपल रखते हैं क्लासेस को। तो मैंने यहाँ पर I am a derived class constructor लिखा है, यहाँ मैंने लिखा है I am a constructor, ठीक है। अब यहाँ पर मैंने क्योंकि ये इस तरह से लिखा हुआ है और मैंने जब इसको इन्वोक किया था, यानी कि जब मैंने डिराइव्ड वन क्लास का एक ऑब्जेक्ट बनाया था, तब मैंने देखा कि यहाँ पर I am a derived class constructor से पहले मुझे I am a constructor देखने को मिला। तो अगर हम लोग डिराइव्ड क्लास का कंस्ट्रक्टर बनाते हैं तो वो पहले बेस क्लास के कंस्ट्रक्टर को रन करके फिर डिराइव्ड क्लास के कंस्ट्रक्टर के अंदर जो भी कोड लिखा हुआ है उसको एग्जीक्यूट करेगा, ठीक है। तो I hope ये चीज़ कंफ्यूजिंग नहीं हो रही है आप लोगों के लिए, इसलिए मैंने बना रखे हैं आप लोगों के लिए नोट्स। और नोट्स में मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है कि when a derived class is extended from the base class, the constructor of the base class is executed first, followed by the constructor of the derived class. समझ रहे हो, पहले आपके बेस क्लास का कंस्ट्रक्टर एग्जीक्यूट होगा और उसके बाद आपके डिराइव क्लास का कंस्ट्रक्टर एग्जीक्यूट होगा। तो for the following inheritance hierarchy, मैंने एक Inheritance हायरार्की बनाई है जहाँ पर सी वन क्लास है उससे सी टू बन रहा है, फिर सी टू क्लास है उससे सी थ्री बन रहा है। तो इस Inheritance हायरार्की के लिए जो कंस्ट्रक्टर एग्जीक्यूशन का ऑर्डर होगा वो होगा C one, C two, C three, यानी सबसे पहले सी वन एग्जीक्यूट, फिर सी टू, फिर सी थ्री। जब आपने सी थ्री का ऑब्जेक्ट बनाया है तो यहाँ पर ये बात भी इंपॉर्टेंट है, अगर आपने सी थ्री का ऑब्जेक्ट बनाया है तो पहले सी वन का, फिर सी टू का, फिर सी थ्री का कंस्ट्रक्टर आपका यहाँ पर बनेगा, ठीक है। तो I hope कि ये चीज़ आप लोगों को समझ में आ गई है। अब यहाँ पर एक चीज़ और आप लोगों को यहाँ पर बताना चाहता हूँ मैं। मान लो मेरे पास यहाँ पर दो कंस्ट्रक्टर्स होते हैं, यानी कि मैंने कंस्ट्रक्टर की ओवरलोडिंग कर रखी है, और मान लो मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है कि, आ, बेस वन और यहाँ पर मैंने इंट ए लिखा हुआ है, यानी कि एक इंटीजर भी ले रहा है। I am a constructor with a value of, यानी कि विद जो ए की वैल्यू है with value of A as, मैं इस तरह भी लिख सकता हूँ इस चीज़ को, और मैं यहाँ पर इस तरह से ए लिख दूंगा, यानी कि ए की जो वैल्यू है वो यहाँ पर शो कर रहा है। तो मैंने दो कंस्ट्रक्टर्स बनाए, एक तो ये कंस्ट्रक्टर बनाया बेस वन में और एक और कंस्ट्रक्टर बनाया है जो कि इंटीजर आर्ग्यूमेंट लेता है। अब अगर मैं डिराइव्ड में कुछ इस तरह से रखूँ और अभी मैं यहाँ पर, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ I am an overloaded constructor, तो आप मुझे ये बताओ इन दोनों में से कौन सा चुनेगा ये, यानी कि इसको एक चॉइस करनी पड़ेगी ना जब मैं डिराइव्ड क्लास का एक ऑब्जेक्ट बनाऊंगा तो। जब मैं डिराइव्ड क्लास का एक ऑब्जेक्ट बनाऊंगा तब होगा ये कि ये यहाँ पर जाएगा और इसको पता चलेगा कि ये बेस क्लास से डिराइव हो रहा है, इसीलिए ये कहेगा कि पहले मैं इसका कंस्ट्रक्टर एग्जीक्यूट करके आ जाता हूँ। अब जब ये यहाँ पर जाएगा तो ये विदाउट एनी आर्ग्यूमेंट वाला कंस्ट्रक्टर बाय डिफॉल्ट रन करेगा, और आप लोग यहाँ पर देख लो, ये देखो I am a constructor run कर रहा है और I am a derive class constructor उसके बाद रन कर रहा है। लेकिन अगर मान लो मैं चाहता हूँ कुछ ऐसा करना कि जो डिराइव क्लास का कंस्ट्रक्टर है वो इस वाले कंस्ट्रक्टर को कॉल करे with a value of zero let us से, ठीक है। तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा, मैं सुपर कीवर्ड का यूज़ करूँगा और मैं यहाँ पर लिख दूंगा सुपर और उसके बाद मैं लिख दूंगा ज़ीरो, ठीक है, इस तरह से, और मैं इस तरह से लिख दूंगा कंट्रोल एस, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर लिख दिया सुपर और ज़ीरो। अब मैं इसको रन करूंगा तो पहले आ रहा था I am a constructor और I am a derive class constructor, अब आ रहा है I am an overloaded constructor with value of A as zero और I am a derive class constructor. तो यानी कि अगर मुझे अपनी बेस क्लास का आर्ग्यूमेंट वाला कंस्ट्रक्टर चलाना है तो मैं सुपर कीवर्ड का इस्तेमाल कर सकता हूँ, और अगर मैं इसका इस्तेमाल नहीं करूँगा तो बाय डिफ़ॉल्ट बिना आर्ग्यूमेंट वाला कंस्ट्रक्टर वो रन करेगा। बिना आर्ग्यूमेंट वाला कंस्ट्रक्टर रन कर दिया है उसने, ठीक है। तो इस तरह से आप लोगों को I hope ये चीज़ क्लियर हो गई है। I am derive class constructor, I am a constructor. और यहाँ पर अब हम लोग क्या करेंगे, डिराइव क्लास के कंस्ट्रक्टर को भी ओवरलोड करेंगे। तो यहाँ पर मैं इंट एक्स और इंट वाई डालूंगा, और जो एक्स और वाई है मैं यहाँ पर सिर्फ I am I am an overloaded, मैं एक काम करता हूँ ऊपर से लेके आता हूँ, ये लेके आता हूँ कॉपी करके, और यहाँ पर मैं इसको पेस्ट करूँगा और मैं लिखूँगा I am an overloaded constructor of derived with value of B as, और मैं यहाँ पर इसको ए और बी कर देता हूँ, ठीक है। इनफैक्ट एक्स और वाई ही रहने देता हूँ, इंट एक्स इंट वाई या इंट ए इंट बी भी मैं कर सकता हूँ, एक्स वाई भी रहने दे सकते हो, कोई वो नहीं है, ठीक है। एक्स वाई मैंने यहाँ पर कर दिया और मैं यहाँ पर वाई लिख देता हूँ, ठीक है। और मैं यहाँ पर करूँगा क्या, इसको भी एक्स वाई कर देता हूँ, यहाँ पर वाई कर देता हूँ, ऊपर यहाँ पर एक्स कर देता हूँ, यहाँ पर एक्स कर देता हूँ, यहाँ पर एक्स कर देता हूँ, और यहाँ पर मैं लिखूँगा सुपर एक्स, ठीक है। तो अब होगा क्या कि जब मैं ऑब्जेक्ट बना रहा हूँ डिराइव्ड का, तब यहाँ पर मैंने कोई आर्ग्यूमेंट्स तो दिए नहीं। अब क्योंकि मैंने यहाँ पर कोई आर्ग्यूमेंट्स दिए नहीं तो ये कौन सा वाला कंस्ट्रक्टर चुनेगा रन करने के लिए, वो कंस्ट्रक्टर जिसके कोई आर्ग्यूमेंट्स नहीं है। तो यहाँ पर सुपर जीरो तो मैंने कमेंट आउट कर रखा है, तो ये कौन सा चुनेगा फिर बेस क्लास का कंस्ट्रक्टर, बिना आर्ग्यूमेंट वाला। तो I am a constructor, I am a derived class constructor मुझे देखने को मिलेगा, आप देख लो। लेकिन अगर मैंने यहाँ पर डिराइव्ड क्लास कंस्ट्रक्टर कुछ इस तरह से बना दिया, मान लो मान लो मैंने कुछ इस तरह से बना दिया, मैंने फोर और नाइन कर दिया यहाँ पर, तब क्या होगा, या फोर्टीन और नाइन कर दिया, या कोई भी इंटीजर दे दिया, फोर्टीन और नाइन कर दिया, तो ये कहेगा कि मुझे कौन सा कंस्ट्रक्टर ढूंढना है, दो इंटीजर वाला, जाएगा ऊपर, कहेगा ओके दो इंटीजर वाला ये रहा कंस्ट्रक्टर। अब इसको यहाँ पर आदेश मिल चुका है कि एक्स को लेके सुपर, सुपर में जाओ, यानी कि सुपर क्लास के कंस्ट्रक्टर को कॉल करो, तो ये जाएगा सुपर क्लास में, इसको मिलेगा कंस्ट्रक्टर, और ये I am an overloaded constructor with value of X as fourteen ये प्रिंट करेगा, और उसके बाद ये प्रिंट करेगा। तो मैं इसको चला के दिखाऊँ आप लोगों को, तो आप लोग देखो यहाँ पर I am an overloaded constructor with value of x as fourteen, I am an overloaded constructor of derived with value of y as nine. तो आई होप कि आप लोगों को पता चल गया कि जो कंस्ट्रक्टर्स हैं वो बेस क्लास डिराइव्ड क्लास के साथ कैसे काम करते हैं। अब मान लो मैं एक और क्लास बनाता हूँ यहाँ पर, और मैं इसका नाम रखता हूँ चाइल्ड ऑफ डिराइव्ड, ठीक है, और ये एक्सटेंड कर रही है डिराइव्ड वन से, और मैं इसके अंदर क्या करूँगा, चाइल्ड ऑफ डिराइव्ड नाम से एक कंस्ट्रक्टर बनाऊंगा, और ये कंस्ट्रक्टर क्या करेगा कि लिखेगा यहाँ पर I am a child of derived, derived constructor, ठीक है। और उसके बाद मैं क्या करूँगा, इसी कंस्ट्रक्टर को ओवरलोड करूँगा, और इस कंस्ट्रक्टर को ओवरलोड करने के बाद यहाँ पर मैं लिखूँगा int x int y int z, ठीक है। और मैं यहाँ पर क्या लिखूँगा, मैं लिखूँगा सुपर और लिखूँगा एक्स और वाई, ठीक है, एक्स और वाई और जेड को यहाँ पर I am a child of derived class, मैं इस चीज़ को कॉपी करता हूँ, यहाँ पर जेड की वैल्यू मैं प्रिंट करूँगा। तो आप लोग Inheritance हायरार्की के हिसाब से कंस्ट्रक्टर के एग्जीक्यूशन को देखना कैसे होगा। यहाँ पर मैंने जेड कर दिया और यहाँ पर देखो मैंने एक्स वाई लिखा। सबसे पहले क्या होगा, अगर मैं चाइल्ड ऑफ डिराइव्ड एक ऑब्जेक्ट बनाता हूँ, मैं यहाँ पर लिखूँगा चाइल्ड ऑफ डिराइव्ड, और C D is equal to new child of derived और सेमीकोलन, ठीक है। और मैं इसको कुछ वैल्यूज दे देता हूँ। अच्छा, अगर मैं इसको कोई वैल्यू ना दूँ तब क्या होगा? I am a child of derived constructor, लेकिन इससे भी पहले इसको डिराइव्ड वन का कॉल करना है, लेकिन इससे भी पहले इसको बेस क्लास का कॉल करना है, तो ये, ये एग्जीक्यूट करेगा, फिर ये एग्जीक्यूट करेगा, फिर ये एग्जीक्यूट करेगा, और देख लो आप लोग नतीजा आपके सामने ही है। मैं इसको ज़रा कमेंट आउट कर देता हूँ कन्फ्यूजन हटाने के लिए। मैं सिर्फ चाइल्ड ऑफ डिराइव्ड को ही यहाँ पर रखता हूँ क्योंकि मैं इसी के बारे में बात कर रहा हूँ अभी। तो देखो I am a constructor, I am a derived class constructor, I am a child of derived constructor, कुछ इस तरह से आप लोगों को देखने को मिल गया। अब अगर मैं सेम काम करूं और सेम काम करते वक्त मैं तीन वैल्यूज पास कर दूं, मान लो बारह, तेरह और पंद्रह मैंने पास करी वैल्यूज एक्स वाई और जी की, तब क्या होगा? ये चाइल्ड ऑफ डिराइव्ड में जाएगा, कहेगा क्या कोई ऐसा कंस्ट्रक्टर है जो कि तीन इंटीजर्स लेता है, है या नहीं है? हाँ है। कहेगा बहुत बढ़िया, बताओ। मैं ये कहेगा मैं जाता हूँ ऊपर और डिराइव्ड के कंस्ट्रक्टर को कॉल करके आता हूँ, लेकिन सुपर बोलेगा ठहरो, जैसे शक्तिमान बोलता है ठहरो, बोलेगा हाँ भाई क्या हो गया, कहता है तुम्हें मैं आदेश देता हूँ एक्स और वाई वैल्यू लेके जाओ सुपर क्लास में, और जो सादा वाला कंस्ट्रक्टर है बिना पैरामीटर्स वाला वो कॉल मत करो, ये वाला कॉल करो। बोलेगा ठीक है, एक्स और वाई की वैल्यूज़ लेके जाता हूँ ऊपर और इनको कॉल करता हूँ और आता हूँ वापस लौट के, फिर उसके बाद जो नीचे का कोड है वो बाद में रन करूँगा। सुपर एक्स वाई यहाँ पर जाएगा, लेकिन जब जैसे ही एक्स और वाई का ये वाला फंक्शन ये ढूंढेगा, यानी कि कंस्ट्रक्टर ऑफ इसकी base class, child of derived की बेस क्या है, डिराइव्ड वन, यहाँ पर जाएगा तो इसको वापस से ही बोलेगा ठहरो, तुम सुपर क्लास का एक्स लेके जाओ और एग्जीक्यूट करो, तो ये, ये एग्जीक्यूट करेगा। इसको ठहरो बोलने वाला कोई नहीं है क्योंकि ये कहीं से एक्सटेंड नहीं हो रही है, ये अपनी, अपने आप में एक क्लास है, इसको किसी ने जन्म नहीं दिया है, इसने जन्म दिया है डिराइव्ड वन को, तो क्योंकि इसको किसी ने जन्म नहीं दिया है इसलिए ये चीज़ रन हो जाएगी। I am an overloaded constructor with value of x as, मैंने क्या दिया था, चौदह दिया था, बारह दिया था, बारह दिया था, बारह। अब इसको लौटना था, अब इसको लौटना था वापस जहाँ से ये आया था, ये काम अभी पूरा हुआ है, तो ये, ये प्रिंट कर देगा I am an overloaded constructor derived, derived with y value as thirteen. ये भी कहीं से आया था, कहाँ से आया था, यहाँ से आया था, तो ये काम पूरा हो गया है, अब ये, ये प्रिंट कर देगा, ठीक है। तो इसको मैं रन करूँगा तो एक्स वाई और जेड की वैल्यूज प्रिंट हो जाएंगी, जैसे मैंने आप लोगों को बताया बारह, तेरह और पंद्रह। और यार इस एग्जाम्पल के बाद कंस्ट्रक्टर्स किस तरह से काम करते हैं ये आप लोगों को यार पता हो जाना चाहिए। मुझे नहीं लगता कि यहाँ पर किसी को प्रॉब्लम होगी। आई जस्ट होप सो यार कि आपको प्रॉब्लम नहीं होगी, और बता दो नीचे कमेंट में कि यार हमें प्रॉब्लम नहीं है, ताकि मुझे भी एक संतुष्टि मिले कि हाँ यार आपको प्रॉब्लम नहीं है। This is how constructors work with inheritance, ठीक है। तो यही बात मैंने यहाँ पर लिखी हुई है, ठीक है। और मैंने ये बात यहाँ पर कंस्ट्रक्टर ड्यूरिंग Constructor Overloading वाले सेक्शन में भी लिखी हुई है, when there are multiple constructor. By the way ये बताओ नोट्स की क्वालिटी इंप्रूव हो रही है नहीं हो रही है? आप यार मुझे बताओ नीचे कमेंट में, सारे नोट्स मैं एच डी में डाल दूंगा, मुझे टाइम नहीं लगता सही में। और मेरे पास बंदे रहते हैं, मेरा भाई नहीं तो मेरा पड़ोसी, ये लोग काफ़ी रुचि लेते हैं इन कामों में। तो मैं अगर अपना फ़ोन पकड़ा देता हूँ इन लोगों को, बोलता हूँ यार ज़रा इस नोट्स को स्कैन करके पीडीएफ बनाना, तो ये लोग आपस में लड़ने लगते हैं, मैं बनाऊँगा मैं बनाऊँगा। तो मुझे बता देना यार कि अगर मुझे वापस से स्कैन करने हैं नोट्स तो मुझे टाइम नहीं लगेगा उसमें, मैं किसी को पकड़ा दूँगा, ठीक है। और नौ नौ आठ आठ साल के बच्चे ये बहुत शौक से करते हैं काम स्कैन करने वाले, ठीक है। तो मुझे बता देना, मैं स्कैन कर लूँगा, मेरे पास हैं लोग जो ये काम कर देते हैं, ठीक है। तो when there are multiple constructors in the parent class, the constructor without any parameters is called from the child class. यानी कि अगर मल्टीपल कंस्ट्रक्टर्स है पेरेंट क्लास में तो बिना किसी आर्ग्यूमेंट वाला, बिना किसी पैरामीटर वाला कंस्ट्रक्टर जो है वो चाइल्ड क्लास से रन होगा अगर आपने सुपर का इस्तेमाल नहीं किया। लेकिन if we want to call the constructor with parameters from the parent class, we can use super keyword. आप super keyword का इस्तेमाल कर सकते हैं और आप अपने चहेते कंस्ट्रक्टर को रन कर सकते हैं, यानी कि सुपर ए बी आप लोग लिख सकते हैं। और आप जैसे ही सुपर ए बी लिखोगे, अगर ए और बी इंटीजर्स हैं तो वो जाएगा ढूंढेगा इस तरह का क्या कोई फंक्शन है सुपर क्लास के कंस्ट्रक्टर का, अगर उसको वो मिलेगा कंस्ट्रक्टर उसको ये एग्जीक्यूट कर देगा। वैसे अगर आप लोगों के दिमाग में ये सवाल है कि यार अगर ये कंस्ट्रक्टर होता ही नहीं तो, अगर ये कंस्ट्रक्टर नहीं होता तो ऑब्वियसली एरर देखने को मिलता आपको, देख लो आप लोग, ठीक है। तो ये सवाल तो अच्छा है वैसे, बुरा नहीं है सवाल, बट हाँ अगर आप लोगों ने अपने कंस्ट्रक्टर की चॉइस ऐसे दे रखी है कि यार कोई कंस्ट्रक्टर रास्ते में अवेलेबल ही नहीं है, तो आपका जावा प्रोग्राम जो है वो एरर थ्रो करेगा, ठीक है। तो इस तरह से जो है काम करते हैं कंस्ट्रक्टर्स। अब ये बात तो आपको पता ही होगी कि कंस्ट्रक्टर में मैं यहाँ पर इंट का इस्तेमाल कर रहा हूँ, ये कोई ऑब्जेक्ट भी हो सकता था, और उसी के साथ साथ अगर मैं किसी भी क्लास के अंदर कोई मेथड बना रहा हूँ तो वो ऑब्जेक्ट भी रिटर्न कर सकता है। ये सारी चीज़ें हम आगे बढ़ेंगे, अभी थोड़ा सा मैं हल्का रख रहा हूँ चीज़ों को। एक बार आप लोगों की ग्रिप यहाँ पे मैं बना दूँ कि कंस्ट्रक्टर कैसे काम करते हैं, अगर तीन तीन लेवल है Inheritance की, और किस तरह से बेस क्लास डिराइव्ड क्लास के कंस्ट्रक्टर कॉल होते हैं, ये सारी बातें अगर आप लोगों को अच्छी तरह से आ जाती हैं तो बाकी चीज़ें आप खुद से भी कर लोगे, ठीक है। बट मैं यहाँ पर फोकस कर रहा हूँ उन कॉन्सेप्ट्स पे जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इस तरह से कंस्ट्रक्टर्स काम करते हैं Inheritance के अंदर। अब अगर आप लोगों ने जावा की playlist एक्सेस नहीं करी है तो इसको कर लेना, क्योंकि कोई भी टॉपिक अगर आप लोगों को वीक लग रहा है तो आप इसी playlist से देख सकते हो। और मैं बार बार कहता हूँ और मैं बार बार कहूँगा कि अगर कोई भी टॉपिक आप लोगों को लगता है कि यार ये मुझे समझ में नहीं आया, तो ऐसा कोई भी भारतीय नियम नहीं है, इंडियन लॉ नहीं है जो कि आप लोगों को एक वीडियो को दो बार देखने से रोकता है। तो ये बात आप लोग दिमाग में रखना कि यार एक वीडियो को दो बार देखा, हो सकता है कि जब आप वीडियो देख रहे थे तो आपके दिमाग में शिनचैन चल रहा था, हो सकता है यार आप इंसानी तो आपके दिमाग में ये चल रहा होगा कि यार निंजा हथौड़ी ने जो है अमारा को किस तरह से मारना चाहिए था, वो सब चीज़ें अगर आपके दिमाग में चल रही हैं और आप देख रहे हो जावा का वीडियो सामने, तो हो जाता है कभी कभी, एक बार और देख लो, कोई ऐसी बात नहीं है। लेकिन अगर आपने नियम बना रखा है कि यार एक वीडियो एक ही बार देखूंगा, मैं सोच रहा था कि शिजुका पटेगी या नहीं पटेगी, और उसके बाद मैं नेक्स्ट वीडियो में सीधे Inheritance के कॉन्सेप्ट को मिस कर दूँ तो वो गलत है ना। आप लोग अगर कोई वीडियो देख रहे हो तो आप अपने आप से संतुष्ट हो कि हाँ यार मैंने देखा, क्योंकि यार जब मैं वीडियो बनाता हूँ मैं हंड्रेड परसेंट होता हूँ कि यार मैंने कॉन्सेप्ट डिलीवर कर दिया। I hope that makes sense. और अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.